रेल टिकट बनाने के लिए सबसे पहले आना है आपको अपने प्ले स्टोर में। यहाँ से एक ऐप डाउनलोड करनी है। चलिए मैं अपने प्ले स्टोर में चलता हूँ और यहाँ पे आपको सर्च बार में टैप करना है आईआरसीटीसी ऐप और यहाँ से सर्च कर देना है। यहाँ पर देखिए आईआरसीटीसी रेल कनेक्ट की ऐप आ गई और यहाँ से हमें इसको पहले डाउनलोड कर लेना है। देखिए मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ से डाउनलोड होने के बाद हमें सिंपली इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद देखिए थोड़ा सा वेट करना है और देखिए ये अलर्ट का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ से हमें नीचे ओके पे क्लिक कर देना है। तो देखिए ये ऐप खुल रहा है, थोड़ा सा हमें वेट करना है। और यहाँ से देखिए अगर आपका आईआरसीटीसी का अकाउंट है तो यहाँ से आपको सिंपली लॉगिन कर लेना है। अगर आपके पास आईआरसीटीसी का अकाउंट नहीं है तो आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं, बहुत सारी वीडियो आ जाएगी आपको कि आईआरसीटीसी में अकाउंट कैसे बनाना है। अगर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं खुद एक वीडियो बना दूंगा कि इसमें अकाउंट कैसे बनाते हैं। देखिए मैंने पहले से अकाउंट बना रखा है और यहाँ से हमें सिंपली लॉगिन कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर पिन सेटअप कर रखा है, यहाँ से मैं पिन डाल के और ये नीचे कैप्चर कोड डाल के, ये जो देख रहे हैं कैप्चर कोड, ये कैप्चर कोड डाल के मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। तो चलिए मैं पहले लॉगिन करके फिर आप लोगों को दिखा देता हूँ। थोड़ा सा हमें वेट करना है, मैं लॉगिन कर रहा हूँ। देखिए ये मैंने कैप्चर कोड डाल दिया और सिंपली यहाँ से हमें लॉगिन पे क्लिक करना है। देखिए ये मैं क्लिक कर दिया, थोड़ा सा हमें वेट करना है। देखिए ये वेरीफाई हो रहा है मेरा डिटेल। देखिए ये खुल गया। अब यहाँ से देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे होंगे आपके पास। यहाँ पर प्लान माय जर्नी लिखा है, माय बुकिंग, पीएनआर इंक्वायरी भी कर सकते हैं यहाँ से, फ्लैट बुकिंग भी कर सकते हैं यहाँ से, और अदर ऑप्शन भी है यहाँ पर। फ़िलहाल हमें एक नया टिकट बुक करना है तो हमें प्लान माय जर्नी पे जाना है। इस पर मैं गया और यहाँ पर देखिए यहाँ पर फॉर्म और यहाँ पर फॉर्म टू, ये मतलब यहाँ से आपको कहाँ से कहाँ तक जाना है। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर सर्च करेंगे आप तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जहाँ भी जो भी डिस्ट्रिक्ट में आपको जाना है। तो यहाँ से मैं सर्च बार में टैप कर रखा हूँ पहले से। देखिए यहाँ पर मुझे नई दिल्ली से यहाँ मुझे प्रयागराज जाना है तो मैंने प्रयागराज टैप कर रखा है और यहाँ से डेट सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ से आपको डेट सेलेक्ट करना है तो यहाँ से मैंने डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए मैं 25 मार्च का फ़िलहाल करने वाला हूँ तो मैं ये कर लिया 25 मार्च। यहाँ से आप जो भी आप डेट्स जाना चाहते हैं यहाँ से आप देखिए यहाँ से आप बढ़ा घटा सकते हैं। फ़िलहाल मैं मार्च 25 का रहने देता हूँ और यहाँ से ओके कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए और भी कई सारे ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। ये जो ऑप्शन है यहाँ पर मैं फ़िक्स डेट को चाहिए, मुझे पंद्रह तारीख को ही, सॉरी पच्चीस तारीख को ही चाहिए। अगर आप इसको अनचेक कर देंगे तो और भी आपके सामने लिस्ट आ जाएगी। जैसे आप 25 का करेंगे तो 26 27 का भी आगे आ जाएगा। फ़िलहाल मुझे 25 का ही चाहिए तो मैं प्रॉपर फिक्स विथ डेट पे कर देता हूँ और यहाँ से हमें सर्च कर लेना है ट्रेन। देखिए ये मैं सर्च कर रहा हूँ ट्रेन।
थोड़ा सा हमें वेट कर लेना है। देखिए ये ट्रेन आ गया। अब यहाँ से आप देख लीजिए, यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी ट्रेनें आ रही होगी आपके पास। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कौन सी क्लास में आप जाना चाहते हैं। देखिए ये थ्री एसी में और यहाँ पर टू एसी या फर्स्ट क्लास में काफ़ी सारी जो भी आपकी ट्रेनें हैं, आप इसमें से ट्रेन सेलेक्ट करके वो कर सकते हैं। और आपके पास एक और ऑप्शन आ रहा होगा, अगर आप इन सारी ट्रेनों में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो देखिए यहाँ पर अवेलेबल का ऑप्शन है। तो अगर मैं इस पर क्लिक कर दूँगा तो देखिए जो भी अभी अवेलेबल ट्रेन होगी वो हमें दिखाएगा कि जो ट्रेनें अवेलेबल है वो दिखाएगा हमें कि कौन सी ट्रेन अभी अवेलेबल है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो अब देखिए जो जिसमें टिकट होगी वो हमारे ऊपर ऊपर आ गया है। तो अब हमें इसमें से चॉइस करना है कि हमें कौन सी टिकट बुक करनी है, कौन सी ट्रेन की। तो मैं इसमें से ढूंढ लेता हूँ फ़िलहाल। तो यहाँ से मैं देखिए मुझे यहाँ से नई दिल्ली से और उसके बाद मुझे प्रयागराज जाना है, तो उसके लिए हमें ट्रेन में चूज़ कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर सारी ट्रेनें आ रखी हैं हमारे सामने। अब यहाँ से सब किसी में अवेलेबल मुझे दिखा नहीं रहा है फ़िलहाल। देखिए ये एक अवेलेबल है, ये आनंद विहार से प्रयागराज के लिए है और ये जो 25 तारीख की डेट का है, तो इसके लिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और देख लेता हूँ। ये 25 मार्च का है। अब यहाँ पर मैं देख लेता हूँ, देख लीजिए। अब यहाँ से ये मैंने पहले तो आपको ये सेलेक्ट कर लेना है कि आपको कौन से कोटे में चाहिए। देखिए यहाँ सिल, यहाँ सिल्फर सेल्फर क्लास है, यहाँ थ्री ए सी है और यहाँ पे टू एस है। टू एस का मतलब है जो आपको सिंगल सीट मिलेगी, जैसे बस में बैठने के लिए होती है वो। तो मैं फ़िलहाल इसी में अवेलेबल मिल रहा है मुझे और ये सही भी लग रहा है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से पैसेंजर डिटेल पे आ जाता हूँ। देखिए यहाँ से हमें कुछ कंफर्मेशन बोलेगा, इसको हमें एग्री कर देना है और यहाँ से फिर से हमें कंफर्म कर लेना है। अब थोड़ा सा वेट करना है।
यहाँ पे देखिए ऐड पैसेंजर पे आके हमें पैसेंजर की डिटेल डालनी है। यहाँ पर मैं पैसेंजर का नाम डाल लेता हूँ। देखिए मैं नाम डाल देता हूँ और यहाँ पर हमें पूरा नाम डालना पड़ेगा जो कि आपके आधार कार्ड पे लिखा रहेगा। देखिए हमने यहाँ पर ये पूरा नाम डाल दिया और यहाँ पर हम एज डाल देंगे। देखिए मैं यहाँ से एज डाल लेता हूँ। एज डालने के बाद यहाँ हमें मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर हमें सीट सेलेक्ट कर लेनी है। आपको सीट कौन सी चाहिए, लोअर मिडल ऊपर साइड लोअर साइड ऊपर। हमें फ़िलहाल ऊपर का चाहिए तो हम यहाँ से ऊपर का सेलेक्ट कर लिए सीट। और यहाँ पर नीचे आने के बाद हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर, पैसेंजर का मोबाइल नंबर डालना होगा। यहाँ पर उसका नंबर डालना होगा जो कि इस टिकट से यात्रा करेगा। तो हम यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डाल देते हैं।
देखिए ये मोबाइल नंबर डाल देता हूँ मैं उनका। उसके बाद अब हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए एड्रेस का कॉलम बना हुआ है, तो यहाँ पर हमें एड्रेस डाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए अलग-अलग कॉलम दिखाई दे रहा होगा आपको। तो हमें फर्स्ट वाले में जहाँ पर ये स्टार लगा हुआ है रेड कलर का, ये कॉलम भरना ज़रूरी है, इसको आप नहीं छोड़ सकते हैं। तो बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। देखिए मैं यहाँ पर एड्रेस डाल लेता हूँ पूरा, उसके बाद आपको नेक्स्ट सेटअप बताता हूँ। थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, एड्रेस डाल लेता हूँ मैं। और वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा तभी आपको पूरा समझ आएगा कि कैसे हम टिकट बुक करते हैं। सेटअप बाय सेटअप मैं आपको इसमें समझा रहा हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर अपना पूरा एड्रेस डाल लेता हूँ। थोड़ा हमारा एड्रेस बड़ा है इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, आपका एड्रेस छोटा होगा तो आप जल्दी से डाल पाएंगे। देखिए ये मैं डाल के उसके बाद हम यहाँ से देखिए यहाँ पर दूसरे वाले कॉलम में हम डाल देते। देखिए हमने एक में डाल दिया और हम दूसरे में आ गए। देखिए अब मैं एड्रेस डाल रहा हूँ पूरा। ये एड्रेस आपको वही एड्रेस डालना है जो कि आपके आधार कार्ड में होगा। और यहाँ पर देखिए मैंने डाल दिया। और यहाँ पर देखिए ये रेड कलर का ये लगा है, यहाँ पर हमें पिन डालना पड़ेगा एड्रेस का। ये हमने पिन डाल दिया। और यहाँ पर हमें देखिए ये पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो हम वो कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पर हमने ये सारा कुछ कर लिया है। अब यहाँ से हमें नीचे आना है पेमेंट मेथड पे, हम पेमेंट किस चीज़ से करना चाहते हैं। तो देखिए ये सारा हम करने के बाद अब हम यहाँ पर आ जाते हैं पेमेंट पे। देखिए यहाँ पर नीचे के ऑप्शन पे आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर हमें फ़िलहाल यूपीआई से मैं पेमेंट करूँगा, तो पे भीम यूपीआई पे हमने क्लिक कर दिया। अब देखिए पे यूपीआई पे हमने क्लिक कर दिया। थोड़ा सा हमें वेट कर लेना है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर चेक बॉक्स आ रहा है और यहाँ पर लिखा हुआ है ऊपर, देखिए यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है टेप जीवन लाभ। तो आपको यही चीज़ नीचे यहाँ पर डालना पड़ेगा। देखिए ये कैप्चर कोड है एक तरह का, ये आपको डालना पड़ेगा। और ये डाल के देखिए मैं ये डाल के आपको बता देता हूँ। और ये डाल के आपको प्रोसेड टू पे पे क्लिक करना पड़ेगा। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। देखिए ये आ गया आपके पास मल्टीप्लेक्स ऑप्शन और यहाँ पर हमें ऑप्शन चूज़ कर लेना है, आप किससे पेमेंट करना चाहेंगे। हम फ़ोन पे से करेंगे तो मैंने फ़ोन पे को सिलेक्ट कर लिया है। अब थोड़ा सा हमें वेट कर लेना है फ़ोन पे से पेमेंट करने के लिए। थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, फ़ोन पे खुल रहा है।
थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा। देखिए ये लोडिंग हो रहा है, फ़ोन पे खुल के आ गया। थोड़ा सा इस चीज़ में आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका नेट नेट जो हो काफ़ी फास्ट हो, तब आप बहुत जल्दी से टिकट बना पाएंगे। यहाँ पर देखिए हम U P I I D डालेंगे फ़ोन पे का। यहाँ पर पहले किसी और का डाला हुआ था मैंने, यहाँ पर मैं अपना डाल लूँगा, उसके बाद मैं पे करूँगा। यहाँ से यहाँ से आप अपने फ़ोन पे का U P I I D डाल लेंगे। आपके फ़ोन पे का U P I I D वही होता है जो आपका मोबाइल नंबर होता है और at the rate Y B L होता है। तो देखिए ये मैंने पे कर दिया, वहाँ से फ़ोन पे के ऑप्शन में आ गए। अब हम थोड़ा फ़ोन पे से पे कर देते हैं इसको। देखिए यहाँ पर ये वेट करने के लिए कह रहा है। देखिए हमें यहाँ सेकेंड चल रहे हैं यहाँ से, और मैं अपने दूसरे वाले फ़ोन से फ़ोन पे से पे कर रहा हूँ। इसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा हमें। ये मैं दूसरे वाले फ़ोन से पे कर रहा हूँ। आप किसी भी चीज़ से पेमेंट कर सकते हैं, आपके पास चाहे एटीएम कार्ड हो या फिर आप UPI payment, Google Pay, Paytm वगैरह किसी से भी आप कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए ये मैंने पेमेंट कर दिया और ये सक्सेसफुल हो गया। अभी हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम। ये अपने आप ही देखिए ये आ गया, अपने आप ही इस पेज पे लेके आ गया ये टिकट पे। अभी यहाँ पर हमारा टिकट दिखेगा। हमारा जो टिकट है कुछ इस तरह से बन के आ गया है। अब यहाँ से आप चाहे तो इसको कहीं शेयर भी कर सकते हैं, चाहे आप व्हाट्सएप पे करें या कहीं भी करें। और यहाँ से हमें इस टिकट को लोड करके रख सकते हैं अपने गैलरी में। देखिए ये गैलरी में सेव हो गया, यहाँ से देखिए। और यहाँ से आपको टिकट की डिटेल दिखेगी और यहाँ ये क्यूआर कोड दिखेगा इस तरह से। तो देखिए बस बहुत ही आसान था बनाना, मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बना बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, वंदे मातरम।